Hello friends, welcome to Hina chemical. Farnesol आज का केमिकल का टॉपिक है farnesol. It is a natural 15 carbon organic compound है। नेचुरल कई सोर्स से मिलता है, सिंथेटिक भी ये डेवलप होता है। ये specially sweet and floral odour perfume के अंदर यूज होता है। It is a one kind of co solvent भी है। Perfume की सेंट को एनहांस करने के लिए भी इसका यूज होता है। स्पेशली लिलियाक टाइप जो Perfume होता है ना अपना, उसमें इसका ज़्यादा यूज होता है। तो आज इसके बारे में जानकारी शेयर करेंगे, उसके कुछ टेक्निकल पॉइंट भी देखेंगे और ब्लेंड भी देखेंगे। तो उसका टेक्निकल पॉइंट स्टार्ट करते हैं। केस नंबर है four six zero two eight four zero. Formula इसकी है C fifteen H twenty six O. Category इसकी फ्लेवर एंड fragrance है। Appearance colourless to pale yellow is clear liquid है ये। फ्लैश पॉइंट की बात की जाए तो उसका 96.11 डिग्री सेल्सियस फ्लैश पॉइंट है। अब सॉल्युबिलिटी देखी जाए इसकी तो अल्कोहल के अंदर, बेंजाइल बेंजोएट के अंदर, डीपीजी के अंदर, डीपी के अंदर बहुत ही बढ़िया डिजॉल्व होता है। अनदर Aroma chemical के साथ भी इसका बॉन्डिंग बहुत बढ़िया है। वाटर के अंदर सॉल्युबल नहीं है। अब कौन-कौन से प्रोडक्ट में स्टेबिलिटी अच्छी दिखाता है तो क्रीम है, हेयर स्प्रे है, सॉप है, लिपस्टिक है, लोशन है, उसमें उसकी स्टेबिलिटी बहुत ही बढ़िया है, गुड स्टेबिलिटी है इसकी। अब इसका ऑर्डर की बात की जाए तो ये फ्लोरल फ्रेश स्वीट नॉट के ऊपर है। ग्रीनिश ट्रॉपिकल जो पीच होता है उस टाइप का उसका एक नॉट उठ के आता है। ग्रीनिश भी है, स्वीट भी है एंड फ्लोरल नॉट भी है। लिली ऑफ the valley जो अपने मोगरा बोलते हैं उसके अंदर मुगेटेनॉल के साथ फर्न-, FARNESOL और पॉलीसेंटोल का एक ब्लेंड बना के आप यूज़ करोगे तो मार्केट से अलग ही टाइप का एक मोगरा का नॉट आपका बन जाएगा। अब इसकी स्ट्रेंथ की बात की जाए तो लो स्ट्रेंथ वाला केमिकल है। ये टाइमिंग लेता है 400 आवर्स। अनदर Aroma chemical के साथ जो ब्लेंड करना है तो ये कम्प्लीटली बॉन्डिंग का टाइम इसका 400 आवर्स है। अब इसके कुछ ब्लेंड की बात की जाए तो अल्डिहाइडिक ब्लेंड देखेंगे पहले C twelve M N A और सी ट्वेल्व लॉरिक के साथ। दोनों अल्डिहाइड का टेन परसेंट सॉल्यूशन लेना है आपको। डीपीजी के अंदर टेन परसेंट सॉल्यूशन बनाया हुआ जो आपका सॉल्यूशन है उसको लेना है। तो five M L C twelve M N A लो, फाइव एम एल FARNESOL लो, इक्वल रेशियो का टेन एम एल का एक एकॉर्ड बना के आप रख दो। इसको एक हफ्ते तक मैच्योरिटी के लिए रख दो एक साइड पे। Same as it is C twelve lauric के साथ भी यही सेम रेशियो में एक एकॉर्ड बनाओ। Five M L C twelve lauric and five M L farnesol लेके टेन एम एल का एक ब्लेंड बनाओ। ये ब्लेंड से एक बिल्कुल ही अच्छा अल्डिहाइडिक फ्लोरल स्ट्रेंथ डेवलप होता है। ये ब्लेंड से FARNESOL का खुद का जो स्ट्रेंथ है वो हाई होता है। रेशियो ज़्यादा कम करोगे उसके हिसाब से FARNESOL का स्ट्रेंथ प्लस माइनस आपको दिखेगा। और कोई भी कंपाउंड के अंदर आपको ग्रीनिश स्वीट नोट अपलिफ्ट करना है मिडल नोट के अंदर। बेसिकली FARNESOL मिडल नोट का केमिकल है, तो मिडल नोट के अंदर आपको ये चीज़ करनी है। तो ये अल्डिहाइडिक ब्लेंड जो आपने एकॉर्ड बनाया उसका वन परसेंट या लेस देन वन परसेंट आप यूज़ करो। अब बाल्सामिक एकॉर्ड देखते हैं। रेसिनॉइड बेंजोइन के साथ FARNESOL का एक कंपाउंड देखेंगे। इसमें रेशियो सेवन is to three या eight is to two. Seven percent जो आप FARNESOL लो, थ्री परसेंट आप रेजिनॉइड बेंजोइन लो। यहाँ पे रेजिनॉइड बेंजोइन आपको प्योर लेना है, डाइल्यूटेड नहीं लेना है। FARNESOL भी प्योर लेना है। इसका एक अच्छा सा एकॉर्ड तैयार करो। ये बेसिकली ऊद एंड जो मस्की नोट के जो फ्लेवर वाले जो fragrance वाले Perfume है उसकी मिडल नोट की लास्टिंग को अपलिफ्ट करने और एक टाइप का ठहराव लाने के लिए ये बहुत ही बढ़िया एकॉर्ड बनेगा आपका। ऊद नो ऊद नोट वाले जितने भी आपके जो Attar है, आपके जो Perfume है, उसके अंदर एक greenish natural earthy greenish note और floral नोट आपको डेवलप करना है। तो ये एकॉर्ड का थोड़ा सा यूज़ करो आप, बहुत ही बढ़िया रिजल्ट आपको दिखेगा। दूसरा बाल्सामिक के अंदर देखेंगे बेंजाफिनोन के साथ।
FARNESOL का एक ब्लेंड बनाओ। ये ब्लेंड एक तरीके से मिडल नोट को बूस्टिंग करता है। यहाँ पे बेंजाफिनोन को आप डाइल्यूट करो, टेन परसेंट वाला सॉल्यूशन बना के यूज़ करो, डायरेक्ट मत यूज़ करो। तो एक टाइप का ग्रीनिश बाल्सामिक इफेक्ट बाहर उठ के आती है इसकी। ये सभी एकॉर्ड बना के आप बेसिकली दो हफ्ते तक रख दो एक साइड पे, तो आपको बहुत ही बढ़िया रिजल्ट मिलेगा। अब फ्लोरल नोट्स के अंदर फ्लोरल एकॉर्ड देखते हैं। बेंजाइल एसीटेट के साथ FARNESOL का एक एकॉर्ड बनाओ इक्वल रेशियो में। ये बहुत ही बढ़िया लिली ऑफ द वैली, मोगरा और फ्लोरल के अंदर बहुत ही ज़बरदस्त रिजल्ट देने वाला एक कंपाउंड होगा। ये बूस्टिंग में बहुत ही बढ़िया इफेक्ट दिखाएगा आपको। किसी भी फ्लोरल नोट्स में आपको थोड़ा सा लिली ऑफ द वैली का यूज़ करना है या फ्रेंच नोट के अंदर आपको थोड़ा सा फ्लोरल, ग्रीनिश फ्लोरल नोट का टच देना है आपको, तो ये ब्लेंड बहुत ही बढ़िया काम करता है। ये एकॉर्ड बहुत ही अच्छा काम करता है। दूसरे भी एकॉर्ड बनाओ अपने तरीके से, FARNESOL का पॉलीसेंटोल के साथ करो, इथिलीन ब्रेसिलेट के साथ करो, मिथाइल आयोनोन के साथ भी एक बहुत ही बढ़िया इसका रिजल्ट उठ के आता है। पाउडरी फ्लोरल नोट के अंदर ज़्यादातर जो वुमन Perfume है उसके अंदर बहुत ही बढ़िया ये रिजल्ट ओरिएंटेड एकॉर्ड बनता है। तो ये एकॉर्ड आप खुद बना के टेस्ट करो, ट्राई करो एमआई के साथ, हीडियन के साथ, फिर सी इलेवन के साथ भी एक एकॉर्ड बना के ट्राई करो। सी इलेवन बेसिकली जो rosy type, citrusy, slightly citrusy type note वाला है, इसके साथ एक ग्रीनिश फ्लोरल नोट वाला ये एक एकॉर्ड बनाओगे, बहुत ही बढ़िया एक ठहराव, एक अपलिफ्ट वाला एक एकॉर्ड बनेगा आपका। तो फ्रेंड्स, आज का वीडियो था FARNESOL के बारे में। आशा रखते हैं कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। तो जो भी नए हैं हमारे वीडियो में, प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए चैनल को। ऐसे Aroma chemicals के नए नए वीडियो आते रहेंगे। तो धन्यवाद, ये आप हमारा वीडियो देख रहे हैं इसलिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। धन्यवाद। जय हिंद, गुड डे।